सब्सक्राइब कीजिए टेकनिकल गुरूजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेकनलोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए दोस्तों, वावे ने इंडिया में लॉंच कर दिया है अपना नया फोन जो कि है Honor Age Pro तो आज आप इस वीडियो को आगे देखते रहें और मैं आपसे बात करने वाला हूँ इसी फोन के बारे में करते हैं इसके उन्बॉकसिंग, देखते हैं कि बॉक्स कॉंटेंट्स क्या है उसके अलावा मैं आपसे शेयर करने वाला हूँ अपने उपीनियोंस और आपके लिए चोट अधा स्रप्राइज है इसी Honor 8 Pro के लिए नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गॉरव, आप देख रहे हैं टेकनिकल गुरू जी, चले शुरू करते हैं दोस्तों ये है फोन का बॉक्स, हाला कि ये Honor 8 Pro का बॉक्स नहीं है ये है दोस्तों Honor V9 का बॉक्स, फोन का चाइना में जो नाम है वो है Honor V9 इन इंडिया में आता है Honor 8 Pro के नाम से, फोन बिल्कुल सेम है, बॉक्स हो जाएगा, डिफरेंट अगर आप इसको पर्चेस करेंगे इंडिया में तो यहां पर आपको नहीं तो सामने नहीं पीछे कोई भी चाइनीज दिखने को मिलेगी हालांकि दोस्तों यह सब तो माइनर चीज़े हैं, सीधा करते हैं बॉक्स को ओपन और देखते हैं कि जो फोन है वो कैसा है तो यह है दोस्तों Honor 8 Pro अपने टिपिकल वावे के ब्लू कलर में इसको एक बार रखते हैं हम साइट में और बात करते हैं box contents की तो यहां पे दोस्तों इनफेक्ट जो box है वो भी काफ़े interesting है और यहां पे आप इसी box को लगता है कि एक VR viewer की तरह काम में ले पाएंगे अगर हमसे बात करते हूं बाकी box contents की तो यहां पे दोस्तों होने वाला एकदम standard affair जहां पे आपको मिलेंगी कुछ booklets, कुछ guides जिनके बारे में नहीं तो आपको परवा है नहीं मुझे लेकिन उसके रावत दोस्तों यहां पे आपको मिलते हैं दो lenses जो आपके काम आएंगे अगर आप काम मिलेंगे इस box को एक VR viewer की तरह है यहां पे दोस्तों बाकी तो भाई standard stuff है कुछ है normal किताब है और यहां पे दोस्तों है आपके SIM ejector tool जहां तक मैं आपसे बात करता हूँ cable की तो यह है दोस्तों एक USB type A to type C cable charging और data syncing के लिए जो charger है इन फाक्ट दोस्तों यह है एक fast charger जो Huawei quick charge को support करता है और जो output rating है वो है 9 volts 2 ampere की अब अगर आप हो रहे हैं confused कि भाई आप कैसे इस box को एक VR viewer की तरह काम में ले पाएंगे तो यहां में दोस्तों इस box में आपको नीचे मिलती है कुछ notches आपके power button और volume rocker के लिए तो आप बस अपने phone को रख दीजिए box में नीचे को जिस तरीके से और उसके बाद में अगर आप लगाएंगे उपर इस वाले portion को और attach करने है अपने lenses को तो आप दोस्तों काम में ले पाएंगे इसी box को एक VR viewer की तरह है तो यह काफी एक interesting concept है हालगे दोस्तों अभी हम बात करते है main is phone के बारे में because यही है दोस्तों इस वीडियो की highlight तो मैं करता हूँ सामान थोड़ाजा clear और हम बात करेंगे सीधा इस phone के बारे में अब यहां पर दोस्तों यह जो phone है इसके अगर मैं बात करता हूँ सब्सक्राइब के बारे में तो आपको मिलता है एक 5.7 इंचिस का quad HD screen जो कि एक IPS display है और इसके उपर आपको मिलता है Corning Gorilla Glass 3 उसके लाओ दोस्तों जो phone है वो complete बना है पीछे से और साइडों से और उपर से और नीचे से metal से यहां पर दोस्तों आपको मिलता है Huawei का latest Kirin 960 processor जहां पर दोस्तों 4 cores है Cortex A73 based जो बाकी 4 cores हैं वो है Cortex A53 based यहां पर दोस्तों बनाया गया है 16 nanometer technology के उपर जो आपको GPU मिलता है वो है Mali का latest G71 आपको इस phone के तर दोस्तों मिल जाएगी 6 GB की RAM जो की है DDR4 और आपको मिलती है 128 GB की storage जो की है UFS 2.1 based उसके लाओ दोस्तों यहां पर fingerprint scanner तो आप देखे सकते हैं पीछे की तरफ और जो पीछे cameras है वो है dual rear cameras जहां पर दोस्तों एक जो camera है वो है 12 MP का colored sensor वाला जो दूसरा है वो है 12 MP का black and white sensor वाला और Huawei ऐसा कहता है कि इन दोनों के combination से आपको low light में काफी अच्छी photos देखने को मिल जाएंगी जो aperture है वो है F2.2 का उसके लाद दोस्तों आपको मिलता है laser autofocus और यहां पर दोस्तों है dual tonality flash जो front camera है वो है 8 MP का और यहां पर आपको मिलता है aperture F2 का उसके लाद दोस्तों कर आपसे बात करता हूँ फोन के physical design की दो भाई सबसे परे तो काफी sleek लग रहा है फोन और फिर भी इस फोन के अंदर 4000 mh की battery है तो वो एक काफी interesting चीज है उसके लाद दो यहां पर आपको मिलता है उपर की तरफ अपना एक IR blaster और एक secondary mic यहां पर आपको मिलती है SIM tray जहां पर आप लगा सकते हैं यहां तो दो SIM card या फिर एक SIM और एक memory card जहां तक मैं आपसे बात करता हूँ फोन के नीचे की तो यहां पर आपको मिलता है एक headphone jack, primary mic, USB Type-C port और एक speaker grill उसके लाँ दो यहां पर आपको मिलता है एक side के अंदर power lock unlock button और volume rockers तो यह है दोस्तो complete phone और इसको हम करते है on और देखते है कि जो phone के अंदर आपको मिलता है UI वो कैसा है तो यह है Huawei का EMUI 5.1 अगर मैं जाता हूँ settings में और यहां पर आपको दिखाता हूँ कि Android version कौन सा है तो यह है दोस्तो Android version 7.0 यानि की Android Nougat जा आपको security update मिलता है वो है June के महीने का उसके लाँ दोसनो RAM आप देख सकते है 6 GB और जो storage है वो है 109 GB free, total 128 GB में से तो phone दोस्तों काफी interesting है, specs के मामले में आपको इसमें in fact NFC वगरे का support मिल जाता है और जो price है वो है 30,000 रुपे से 1 रुपया कम, यानि की 29999 दोस्तों phone काफी interesting है, मतलब Huawei ने definitely इस बार जो price है उसके उपर काफी control किया है पिशले साल Honor H की price काफी ज्यादा थी और in fact दोस्तों इस phone की जो price है UK में वो है 40,000 रुपे तो ये basically इंडिया में दोस्तों कम price पे launch किया गया है और अगर आपको दिखातो है एक बब basic इसका UI तो ये आपको मिलता है कोच इस तरीके का अगर मैं देखूं camera में जाके तो यहाँ पे दोस्तों को मिल जाता है ये है camera का main interface अगर आप देखेंगे तो आपको in fact बहुत सारे यहाँ पे options मिलते हैं जो dual camera का benefit आप पे उठाएंगे और आपको शायद काफी interesting feature quality दे देंगे जो हम check करेंगे आने वाली videos में उसके लाब जो फोन है वो काफी एकदम media centric phone है मैं कहूंगा कि आपको 2K का screen मिल रहा है तो आप VR में बड़े आराम से इसको काम में ले पाएंगे जो processor है वो काफी interesting है जो hardware है वो definitely काफी powerful है उसके लाब जो battery है वो भी 4000 mhk तो यहाँ में मतलब आपको एक complete package मिल रहा है मैं इसमें ऐसा नहीं क्या पहूंगा कि भाई आपको एक चीज़ जो हो बहुत ही खराब मिल रही है या एक चीज़ जो आपको वो इतनी अची नहीं मिल रही है अब दोस्तों इस फोन इतना interesting है तो ऐसे में इसको मैं अपने पास में नहीं रखूँँगा दोस्तों यह मिल जाएगा आप में से किसी एक viewer को आपको सिर्फ करने है यहाँ पे छोटी छोटे कुछ काम सबसे पहले आपको करना है इस वीडियो को like जो कि आप करते ही है नॉर्मली अपना प्यार दिखाने के लिए उसके लाओ दोस्तों आपको करना है इस वीडियो को share और नीचे लिखना है अपना comment जहां पे आपको मुझे ये बताना है कि ये phone 30,000 रुपे की price range में किस तरीकी से market में निकल के आने वाला है भाई क्या ये OnePlus 5 को टक्कर दे पाएगा या नहीं आपको इस phone के बारे में क्या अच्छा लगा क्या अच्छा ने लगा दोस्तों आप अपनी राय जो है लिख दीजे comments में मैं आपको बता दूँ कि इसके अंदर 6GB की RAM है 128GB की storage है 4000MH की battery है 5.7 जिसका quad sg screen है dual camera है तो पैकेज तो काफी कमाल है लेकिन भाई market भी बहुत धमाल है इंडिया का तो आप मझे बताओ कि 30,000 रुपे की price range में जो phone है ये आपको हजम हुआ या नहीं हुआ उसके अलावा चैनल को subscribe करना mandatory नहीं है लेकिन अगर आप करेंगे उस लाल बटन पे click और दबाएंगे उस घंटे को तो होगी दोस्तों आपको आनंद की प्राप्ति और उसके बाद में रैंडम लिए comment पिक करने वाला हूँ और चैनल को subscribe करना बिलकुल ही मत भूलेगा क्योंकि मैं आपको ले रोजाना ऐसी वीडियोज लेके आता रहता हूँ फिलाल के लिए तना ही दोस्तों जैहिंद वन्दे मातरम